नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र शर्मा। ठंड ने दस्तक दे दी है। Delhi NCR समेत उत्तर भारत में ठंड के साथ कोहरे का भी असर दिखने लगा है। वहीं राष्ट्रीय राजधानी में शनिवार को वायु गुणवत्ता आंशिक रूप से सुधरी, लेकिन अब भी वह बहुत खराब की श्रेणी में है। वायु गुणवत्ता पर नजर रखने वाली एजेंसियों को उम्मीद है कि पश्चिमी विक्षोभ के कारण मौसम संबंधी परिस्थितियों में रविवार से सुधार हो सकता है। दिल्ली में नवंबर में 10 दिन वायु गुणवत्ता गंभीर रही। पिछले साल नवंबर में दिल्ली में वायु गुणवत्ता तीन दिन गंभीर श्रेणी में रही थी, जबकि नवंबर 2021 में यह स्थिति 12 दिन रही थी। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी कि सीपीसीबी ने जब से वायु गुणवत्ता सूचकांक पर नजर रखनी शुरू की है, तब से नवंबर में 2021 में सबसे अधिक दिन वायु गुणवत्ता गंभीर श्रेणी में रही थी। सीपीसीबी के आंकड़ों के अनुसार नवंबर 2020 में वायु गुणवत्ता 9 दिन, 2019 में 7 दिन, 2018 में 5 दिन, 2017 में 7 दिन, 2016 में 10 दिन और 2015 में 6 दिन गंभीर श्रेणी में रही थी। न्यूनतम तापमान में गिरावट और रात में हवा की धीमी गति के कारण प्रदूषणों के एकत्र होने से दिल्ली में वायु गुणवत्ता शुक्रवार को फिर से गंभीर श्रेणी में दर्ज की गई थी। शहर में अपराह्न चार बजे वायु गुणवत्ता सूचकांक तीन सौ नवासी था, जबकि सुबह आठ बजे यह 421 दर्ज किया गया था। भारत मौसम विभाग के एक वैज्ञानिक ने रविवार से पश्चिमोत्तर भारत को प्रभावित कर सकने वाले एक पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के कारण मौसम संबंधी परिस्थितियों में संभावित सुधार के परिणाम स्वरूप प्रदूषण से थोड़ी राहत मिलने का अनुमान जताया है। दिल्ली के aqi में गत रविवार को मामूली सुधार के बाद से लगातार वृद्धि हो रही है। दिल्ली में 24 घंटे का औसत aqi प्रतिदिन शाम चार बजे दर्ज किया जाता है, जो शुक्रवार को 415, बृहस्पतिवार को 390, बुधवार को तीन सौ चौरानवे, मंगलवार को तीन सौ पैंसठ, सोमवार को 348 और रविवार को 301 रहा था। केंद्र ने हवा की अनुकूल गति और दिशा के कारण प्रदूषण के स्तर में गिरावट के बाद पिछले शनिवार को दिल्ली में कुछ परियोजनाओं से संबंधित निर्माण कार्य और प्रदूषण फैलाने वाले ट्रकों के प्रवेश पर लगे प्रतिबंध सहित कड़े प्रतिबंध हटा दिए थे, जिसके बाद aqi के स्तर में वृद्धि हुई है। शून्य से पचास के बीच aqi को अच्छा, इक्यावन और 100 के बीच संतोषजनक, 101 और 200 के बीच मध्यम, 201 और 300 के बीच खराब, 301 और 400 के बीच बेहद खराब, 401 और 450 के बीच गंभीर एवं 450 के ऊपर अत्यंत गंभीर श्रेणी में माना जाता है। दिल्ली सरकार और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि आईआईटी कानपुर की एक संयुक्त परियोजनाओं के आंकड़ों के मुताबिक शुक्रवार को राजधानी की वायु प्रदूषण में जैव ईंधन जलाने का योजना इक्यावन प्रतिशत रहा। आंकड़ों के अनुसार राजधानी की वायु प्रदूषण में वाहनों से होने वाले उत्सर्जन का योगदान इकतीस प्रतिशत रहा। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने संबंधित एजेंसियों और विभागों को प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों पर सख्ती से अंकुश लगाने और जैव ईंधन जलाने की बढ़ती घटनाओं को रोकने का निर्देश दिया है। देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहें inkhabar. धन्यवाद।